हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मैं संधीप परमार अपने चनल पर आपका स्वागत करता हूं दोस्तों आज हम बात करेंगे बजट सेशन की जिस बिल में क्रिप्टो को लेकर बात कही गई साथी साथ जिस तरीके से क्रिप्टो पे जो टेक्स लिया गया है या फिर उसे लीगल किया गया है उसके बाद ऐसी कौन सी करंसी है जिस पर सबसे आदा बूम देखने को मिलेगा अगर आप यह सब जानना चाते है तो वीडियो को अंतक देखें अगर आप कोई वीडियो पचंदा है तो लाइक करें शेर करें कमेंट करें तो फ्रेंड्स अगर क्रिप् क्योंकि हम बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे इतने बड़ा गौर्मेंट जो कि कहीं न कहीं फाइनलाइज नहीं कर पा रही थी अभी गौर्मेंट क्रिप्टो को लीगल कर दिया है तो सबसे पहले इस टॉपिक पर बात कर लेते हैं तो क्रिप्टो करंसी है उसको लेकर जो 30% टेक्स है उसकी बात कहीं जा रही है और जो 30% टेक्स है यहाँ पर जो आप इंकम करेंगे आप उसके उपर यानि जो कि आप पैसा कमाएंगे उस पर 30% लगने वाला है तो आज का जो क्रिप्टो करंसी को लेकर जो निउज है जो बिल हुआ है उसमें तीन बात कहीं पहला कि जो आप income होगी उस पर 30% tax लगेगा दूसरा उसके बाद अगर आपके साथ कोई loss होता है या फिर आपको कहीं इसमें loss होती है उसमें government का कोई अगर आप किसी भी cryptocurrency को अगर virtually gift करते हैं तो वो भी taxation के अंदर आएगा तो जी हाँ दोस्तो आज ये तीन मोटी मोटी बातें कहीं गई जिसमें 30% tax का अगर आपको loss होता है तो आप उसे बीर करेंगे और तीसरा अगर आप किसी को as a gift भी cryptocurrency देते हैं तो वो भी taxation के अंदर आए सभी जानते हैं कि जो इंडियन community है या फिर जो इतने सारे लोग है government के द्वारा legal होने का इंतजार कर रहे थे क्योंकि एक बहुत बड़ा group है जो कि बहुत सारे लोग जो share market में invest करते हैं वो कहीं ना कहीं अब crypto में invest करेंगे क्योंकि government ऐसे legal करती है साथी साथ साथी साथ government अपनी currency launch करने जा रही है RBI के लिए separate fund रखा गया है जिसमें RBI अपनी cryptocurrency launch करेगी अगर ऐसा होता है तो जो इंडिया की खुद की currency है वो सभी जितने भी virtual assets से उनको पीछे छोड़ देगी क्योंकि हमारी जो power है हमारी जो जनसंग क्या है हमारी जो population है वो बहुत करना और budget के अंदर इस पर taxation लाना एक बहुत बड़ी poetry news है इसका direct असर cryptocurrency पर देखने को मिलेगा और virtually बहुत ही बड़ा market में भूम आने वाला है friends जैसे ही crypto को लेकर poverty news आती है taxation की बात कही जाती है legal की बात कही जाती है उसके बाद एक ऐसी currency जिस पे आप state line देख सकते है 64 रुपी से सीधा 94 रुपी को touch करती है यानि 30% की तेजी और शांदार तेजी अभी 81 पर ट्रेड कर रही है और 30% का जंप देखने को मिला है और जै यहां दोस्तों हम बात कर रहे हैं इंडियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म वजीरेक्स के अपने कोईन वजीरेक्स की जैसा कि दोस्तों हम अपने वीडियो में आपको हमेशा बताते हैं हैं कि जब भी इंडियन गुवर्मेंट क्रिप्टो करणसी को legal करेगी taxation के अंडर ला वाले हैं क्योंकि इंडिया में जितनी population अगर उसका 10% लोग भी इंवेस्ट करते हैं तो और वह रोपे का investment आएगा और उसका सीधा-सीधा असर वजीरेक्स पे और वजीरेक्स के कोईन पर देखने को मिलेगा तो इस कोईन में अभी तो यह स्टार्टिंग है अगर हम पू भी इंवेस्ट करें क्योंकि बाद में आपको मौका नहीं मिलेगा जो 30% का taxation की में बात करूँ तो वो उन लोगों के लिए loss है जो की trading करते हैं यानि आज buying करते हैं कल बेचते हैं या फिर कुछ घंटों के अंदर buying sale करते हैं उनके लिए ये एक loss है लेकिन investor के लिए कोई loss नहीं है जिसने आज buying करना है 5-10 साल के लिए खरीद के छोड़ देना उसके लिए कोई loss नहीं है तो अब 30% taxation में मच जाईए आप इस बात पर जाईए कि government ने इसे legal कर दिया एक बहुत बड़ी और एक बहुत बड़ी positive news पूरी cryptocurrency के लिए क्योंकि अगर इंडिया इसे ban करता जो कि आने वाले समय में boom करने वाला है आखरी मौका है exclusive मौका है अगर आप अभी फिन्वेस्ट करना चाते है तो अभी फिक्रिप्टो में इन्वेस्ट करें मौका अभी आपके हाथ में मौका भी छुटा नहीं है अगर आप यई वीडियो देख रहे तो आप बात में आपको करणोपती बना के छोड़ेगा तो क्रिप्टो मार्केट में अभी तक आपने इन्वेस्ट नहीं किया है तो जरूंवेस्ट करें अगर आप हमारा वीडियो फस्ट टाइम देख रहे तो हमारे चलेंगों जरू सब्सक्राइब करें प्रेस करें जैसे फ्यूचर में आ करता थेंक यू